Hi friend, welcome to Diksya K&C. तो फ्रेंड, आगे मैंने ये वाली स्वेटर के फर्स्ट पार्ट, सेकंड पार्ट बनाया था, उसी के आज मैं बाजू के पार्ट कैसे बनाना है वो बना के दिखाने वाली हूँ। तो बाजू के पार्ट बनाना बहुत ही सिंपल है, आप लोग जानते ही होंगे, फिर भी कोई नहीं भी जानता हो तो उसके लिए मैं बना के दिखाने वाली हूँ कैसे करके बनाना है और फिर कितना लंबा चाहिए, बॉर्डर कैसे बनाना है, डिटेल्स में बना के दिखाऊंगी। तो मैंने इस तरह से एक स्टिच होल्डर में 50 स्टिचेस को होल्ड करके रखा था। अब इसे, ये सर्कुलर नीडल है थ्री एम एम के, इसमें मैं इसे निकालूंगी। 50 स्टिचेस था तो इन 50 स्टिचेस को इस तरह से निकाल के रखना है। अब मैंने सारे स्टिचेस नीडल में निकाल लिया। अब इन स्टिचेस को एडजस्ट करेंगे इस तरह से अच्छे से। और यहाँ पर थोड़ा सा ये गैप दिख रहा है, यहाँ पर एक एक करके स्टिचेस उठाएंगे इस तरह से, उल्टी साइड से इस तरह से नीडल लगाकर उठाना है। स्टिचेस नहीं भी उठाए तो भी चलेगा, फिर भी यहाँ पर थोड़ा सा गैप जैसा दिखता तो गैप नहीं दिखे, बाद में स्टिचिंग करने में सुविधा हो, इसके लिए मैंने इस तरह से गोलाई में आए इसलिए स्टिचेस उठाया। अब मैंने ऐसे ही करके पूरा स्टिचेस उठा लिया। अब यहाँ पर ये जो नीडल है सर्कुलर नीडल, ये थोड़ा छोटा होता तो यहीं से इस तरह से गोलाई में हम बुनते हुए जाते तो स्टिचिंग करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। अब मेरे ये जो नीडल है बहुत ही बड़ा है तो उसके लिए प्रॉब्लम हो रही है, तो इसलिए यहीं से टर्न करके फिर से मैं जैसे आगे बुनते आ रहे थे उसी तरह से बुन के ये रो कंप्लीट करेंगे। और 4 स्टिच बुन के एक स्टिच डिक्रीज करते हुए आगे की बुनाई करते हुए जाएंगे। 4 स्टिचेस बुन लिया था, अब एक स्टिच यहाँ पर 2 स्टिच साथ में बुन के डिक्रीज करेंगे, क्योंकि बहुत ही हमें ज़्यादा स्टिचेस है यहाँ पर जो हमने बीच में भी उठाया था, इसलिए तो उसके लिए जितना हमारे पास आगे में था यानी कि 50 स्टिचेस उतना से हमारे बाजू जो है वो उसके लिए इनफ है, इसलिए मैं फोर स्टिच बुनूँगी, फिर फोर या फाइव स्टिच बुनूँगी, फिर से दो स्टिच साथ में बुन के एक स्टिच डिक्रीज करूँगी। ऐसे ही करके पूरा रो कंप्लीट करना है। अब फर्स्ट रो कंप्लीट होने को आया है। अब फिर से फाइव स्टिच बुन के एक स्टिच डिक्रीज करूँगी। ये हो गया थ्री, फोर, फाइव। अब दो स्टिच साथ में बुनेंगे तो एक स्टिच डिक्रीज हो गया। अब और एक स्टिच ज़्यादा हो रहा है तो फिर से मैं फाइव स्टिच बुन के और एक स्टिच डिक्रीज करूँगी तो मेरे पास फिफ्टी स्टिचेस ही रहेगा। मैंने कहीं पर फोर स्टिच बुना और कहीं पर फाइव स्टिच बुनने के बाद एक एक स्टिच डिक्रीज करते हुए ये रो कंप्लीट किया। तो अब मेरे पास फिफ्टी स्टिचेस है। इन स्टिचेस को अब हम सीधी साइड से सीधा और उल्टी साइड से उल्टा बुनेंगे। अब यहीं से टर्न करना है। जैसे कि मैंने आपको बताया, ये नीडल थोड़ा छोटा होने से इसी से हम गोलाई में बुनते हुए आगे कंटिन्यू कर सकते थे। फिर मेरे ये नीडल जो है बहुत बड़ा है तो हमें टर्न करते हुए ही बुनना है। अब हम आगे इसी तरह से दोनों साइड से, सीधी साइड से भी उल्टा और उल्टी साइड से भी उल्टा ही बुन के बाजू के लेंथ जो है कंप्लीट करेंगे। अब मैंने इतना बुन लिया। मैंने टेन इंच बुन के बाजू के लेंथ कंप्लीट किया। ये देखिए, मैंने टेन इंच बुना। अब हम यहाँ से दो स्टिच सीधा और दो स्टिच उल्टा का बॉर्डर बनाएंगे। फर्स्ट स्टिच स्लिप करेंगे, सेकंड स्टिच बुनेंगे, उल्टा बुनेंगे, यार्न पीछे। अब दो स्टिच सीधा बुनेंगे, अगेन यार्न आगे, दो स्टिच उल्टा, यार्न पीछे, दो स्टिच सीधा। ऐसे ही करके हम ये रो कंप्लीट करेंगे। अब ये रो कंप्लीट हुआ, पलट लीजिए। इस साइड से भी हम दो सीधा दो उल्टा ही बुनेंगे। जो सीधा दिख रहा है सीधा बुनेंगे और जो उल्टा दिख रहा है उल्टा उल्टा ही बुनेंगे। ये फर्स्ट स्टिच स्लिप करेंगे, सेकंड स्टिच उल्टा दिख रहा है तो मैं उल्टा बुनूंगी। अब यार्न पीछे दो स्टिच सीधा बुनेंगे।
बुन लिया, अगेन यार्न आगे, दो स्टिच उल्टा। ऐसे ही करके हम बॉर्डर की लेंथ कंप्लीट करेंगे। एक इंच करीब बुनूँगी, इतना सा होगा। ये देखिए, अब मैंने बॉर्डर भी बुन लिया, इतना सा बुना। अब हम इन स्टिचेस को बाइंड ऑफ करेंगे। दो स्टिच साथ में बुनेंगे, फिर से स्लिप किया हुआ स्टिच वापस नीडल में लगाकर फिर से दो स्टिच साथ में बुनेंगे। ऐसे ही करके हम दो दो स्टिच साथ में बुनते हुए सारे स्टिचेस बाइंड ऑफ करेंगे। अब लास्ट टू स्टिच है, इसे भी साथ में बुनेंगे। अब यहाँ पर एक टाइट नॉट लगाकर यार्न कट कर लेंगे। अब इसे इस तरह से यहाँ पर स्टिचिंग करेंगे। मैंने सुई में यार्न लगा लिया। अब इसे ऐसे करके एक एक आगे की एज स्टिच से इस तरह से स्टिचिंग करेंगे। यहाँ पर मैंने स्टिचिंग करके भी कंप्लीट कर लिया। Thank you for watching. Bye bye.